हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक फरमाइश वाली वीडियो जो है वो शेयर कर रही हूँ। बहुत दिनों से मेरे फ्रेंड्स के मैसेज आ रहे थे कि हमें इस तरह की वीडियो बना के दिखाएँ जिसमें कॉलर हो और ये बॉटम वाले बटन हो, जो कि आगे पट्टी वाले बटन होते हैं ना, वो वाले बटन की वीडियो वो कई दिनों से मुझे बोल रहे थे, बहुत सारी बार मैसेज कर चुके थे। तो आज मैंने ये वीडियो उनके लिए मैं लेके आई हूँ। ये बटन पट्टी है, आगे दो बटन की पट्टी है और इसके साथ ये कॉलर वाला स्वेटर है। ये दो साल, दो से तीन साल के बच्चे का ये स्वेटर है, जिसका वीडियो में एक फर्स्ट पार्ट जो है, इसका पहला पार्ट जो है वो यहाँ पर मैं शेयर कर रही हूँ। तो ये फ्रेंड्स देखिए, इस तरह से कॉलर वाला स्वेटर है जिसको मैं आगे स्टेप बाय स्टेप करके आपको सारा ये बताने जा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से ये है। तो ये आपको बारी बारी में सारा समझाने जा रही हूँ और इसका फर्स्ट पार्ट है ये फ्रेंड्स। तो चलिए इसको शुरू करते हैं कि इसको हमने किस तरह से बनाया और कैसे किसने फंदे डाले हैं, किस तरह से इसको हमने बनाना है और कैसे इसका कॉलर बनाना है। बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ज़्यादा आसान तरीके से मैंने यहाँ पे इसको शेयर किया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स ये स्वेटर जो है ये बनाने जा रही हूँ मैं। दो से तीन साल के बच्चे को ये स्वेटर आराम से आएगा और उससे बड़ा भी थोड़ा सा बच्चा इसको पहन सकता है। और ये मैं यहाँ पे फर वाली बूल ले रही हूँ। ये इस तरह की बूल है फ्रेंड्स, ये मेरे पास रखी हुई थी। तो बहुत दिनों से फरमाइश आ रही थी, बहुत सारे फ्रेंड्स बार बार मुझे मैसेज कर रहे थे कि ये बॉटम बटन वाला जो गला होता है ना, कॉलर वाला, वो आप बताइए, वो बताइए। तो मैंने कहा चलो मैं इसका मिक्स मैच करके एक बना के देती हूँ और इसमें आपको सिखा भी देती हूँ कि किस तरह से हमने इस कॉलर वाले गले को बनाना है और आगे हाफ बटन पट्टी जो होती है ना, वो वाली बनानी है। इसमें काफ़ी दिनों से फ्रेंड्स मैसेज कर रहे थे कि मैम आप बताइए बताइए, तो मैंने कहा चलो आज मैं आपकी ये फरमाइश पूरी कर देती हूँ। तो यहाँ पे ये दो कलर मैंने लिए हैं। तो फ्रेंड्स आप वूल अपने हिसाब से ले लीजिएगा, जो भी आपको पसंद हो वो वाली वूल आप यहाँ पे ले सकते हैं और ये वाली भी ले सकते हैं, बहुत सॉफ्ट रहती है ये, क्योंकि बच्चा थोड़ा बड़ा ही है, उसको ये वाली वूल हम आराम से बना सकते हैं। क्योंकि न्यू बॉर्न बेबी के लिए हमें इस वूल से नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि इसमें थोड़े थोड़े रेशे होते हैं ना, तो ये रेशे बच्चे के मुंह में जा सकते हैं। तो उसके लिए हम न्यू बॉर्न के लिए तो हम बिल्कुल प्लेन वाली वूल लेते हैं और बहुत पतली वूल लेते हैं। तो उससे बड़े बच्चों के हम सा, दो साल या तीन साल के बच्चों के लिए हम कोई भी वूल ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ये फर वाली वूल ले रही हूँ और दो कलर से मैं इसको बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इसका बैक पार्ट जो है ना, पिछला पल्ला जो है वो मैंने यहाँ पे बना के रखा है, क्योंकि बहुत सिंपल बनाया है। इसमें ऊपर मैंने जो आर्म होल की कटिंग की है उसके बाद मैंने यहाँ पे इसमें कलर डाला है। ये बिल्कुल टी शर्ट जैसा आपको लगेगा बाद में जब इसको बच्चे को आप पहनाएंगे ना।
और यहाँ पे दो और दो दो का यहाँ पे बॉर्डर बनाया है, दो उल्टे दो सीधे करके। और नीचे से जो है मैंने दस नंबर सिलाइयाँ पे बनाया है और यहाँ से मैंने ऊपर से नौ नंबर सिलाइयाँ पे इसको चेंज किया है, क्योंकि जो है बॉर्डर थोड़ा टाइट ही होना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने इसमें लिए हैं सत्तर फंदे और ऊपर मैंने यहाँ पे बढ़ाए हैं इसमें छः फंदे। ठीक है तो आ, आप अगर इसमें पतली बूल ले रहे हैं तो भी आप इतने ही रखिएगा, क्योंकि मैंने इसमें वैसे ये बूल जो है आठ नंबर सिलाइयाँ पे भी बन जाती है, लेकिन उसमें बहुत ही ज़्यादा लूज आएगी, तो इसलिए मैंने इसको नौ नंबर सिलाइयाँ पे बनाया है ताकि देखने में भी थोड़ा ये अच्छा दिखे। और यहाँ पे बच्चे को आप अपने हिसाब से, जैसे आपका बच्चा है मोटा पतला, जैसा भी आपका बच्चा हेल्दी है, तो आप उसी हिसाब से थोड़ा सा फंदे जो हैं कम ज़्यादा कर सकते हैं। बच्चा थोड़ा पतला है तो यहाँ पे आप सिक्सटी फाइव फंदे रख लीजिएगा और ऊपर आप सेवेंटी फंदे कर लीजिए, या सिलाइयाँ चेंज कर रहे हैं तो फंदे ना भी बढ़ाएंगे तो भी चलेगा। तो यहाँ पे देखिए मैं इसी हिसाब से कुछ ऐसा बना रही हूँ कि ये ना तो बहुत ज़्यादा बड़ा है और ना बहुत ज़्यादा पतला रहेगा। तो जो बच्चे हमारे छोटे बच्चे होते हैं उनको हम अंदर भी कुछ कपड़े पहनाते हैं, इनर वगैरह भी पहनाते हैं, तो थोड़ा सा स्वेटर खुला रहे तो सही रहता है, और टाइट रहेगा तो फिर बच्चे भी तंग होते हैं टाइट कपड़े पहनने में। तो इसलिए ये देखिए मैंने इस तरह से बनाया है और ये मैं आपको इसका मेजरमेंट बना बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने बताया आपको कि सत्तर फंदे मैंने यहाँ से लिए हैं और दो उल्टे दो सीधे का बॉर्डर यहाँ पे दो इंच का ये बॉर्डर बनाया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे पांच फंदे बढ़ा, छह फंदे बढ़ाए हैं ऊपर। और इसको आप देखिए मैंने कितना बनाया है, यहाँ पे मैं बता देती हूँ आपको। इसकी जो आर्म होल तक जो लेंथ मैंने यहाँ पे बनाई है वो नौ इंच मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। ये नौ इंच की हाइट मैंने इसको बनाई है। उसके बाद मैंने इसकी आर्म होल की कटिंग की है और कटिंग जो की है वो यहाँ पे पहले तीन फंदे कम किए, फिर दो किए, फिर एक, इस तरह से मैंने इसकी घटाई जो है वो यहाँ पे की है दोनों तरफ से, इधर से भी और इधर से भी। यहाँ से तीन दो एक की घटाई मैंने इस पे की है। और इसमें जो ये है, फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे जब आर्म होल की कटिंग करना शुरू की थी तब मैंने इसमें कलर जो है ये दूसरा लगाया है। अगर आप सिंगल कलर से बना रहे हैं तो उसमें भी आप इस तरह से कीजिएगा कि आर्म होल की कटिंग इसी तरह से करनी है, और सिंगल कलर से बना रहे हैं तो पूरा आपका एक ही जाएगा। अब इसके बाद जो है जो फंदे हमारे यहाँ पे बच जाते हैं ऊपर ये कंधे के कंधे के हम फंदे रखेंगे और बीच में हमारे गले के फंदे आ जाएंगे। दोनों तरफ कंधे की घटाई हो जाएगी और सेंटर में हमारे जो कॉलर बनाएंगे उसमें ये फंदे हमारे यूज हो जाएंगे। तो इस तरह से मैंने बैक पोर्शन बनाया है और इसी तरह से हम इसका जो फ्रंट पार्ट है ना वो भी हम यहाँ पे बना रहे हैं।
तो यहाँ पे देखिए अब फ्रंट पार्ट में ही आपको सीखने की ज़रूरत है, बाकी फंदे मैंने बता दिए आपको कि किस तरह से आपने फंदे रखने हैं और कितनी आपने इसमें हाइट बनानी है। बाकी अब हम तो अंदाजे से ही बनाते हैं ना, इंच के हिसाब से चलते हैं, लेकिन अगर आपके पास बच्चा आपका अपना बच्चे को आप बना रहे हो तो आप नाप भी सकते हैं कि आपका, आपके बच्चे को कहाँ तक आपको बनानी है और किस, कितनी देर बाद आपको इसकी आर्म होल की कटिंग करनी है, वो आप अपने बच्चे के नाप के हिसाब से भी आप कर सकते हैं। तो वो आपके लिए ज़्यादा ईजी रहेगा, तो आप उस तरीके से कीजिएगा। जब, जब आप ये वाली लेंथ बना लें तो तब फिर अपने बच्चे की ऐसे बगल के नीचे से आप नाप लीजिएगा आपको कितनी इसकी लंबाई रखनी है, तो उसके बाद आप इस, इसकी कटिंग जो है वो तीन दो एक की कटिंग आप कर सकते हैं। यहाँ से तीन दो फिर एक, इस तरह से आप इसकी घटाई करें। तो यहाँ पर मैंने अब देखिए ये इसकी घटाई भी यहाँ पे कर दी है दोनों तरफ से। तो अब हम आगे इसकी जो बटन पट्टी है ना उसकी अब यहाँ पे शुरू करेंगे, सेंटर में इसकी बटन पट्टी स्टार्ट करेंगे। तो वो मैं आपको यहाँ पे शेयर करती हूँ और इसकी कॉलर जो है वो भी मैं आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप करके सारा बताती हूँ। तो आप अब यहाँ से ध्यान से देखिएगा और आपका कोई भी मैसेज हो तो आप कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं। तो अब चलिए इसको आगे जो है ना हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए अब जो भी फंदे आपके पास यहाँ पे बचते हैं, अगर आप 65 फंदे लेते हैं तो भी जो भी घटाई करके यहाँ पे बचते हैं, जो सेंटर में यहाँ से 70 फंदे लेते हैं तो भी आपके पास जो भी फंदे यहाँ पे बचते हैं उसका सेंटर कर लीजिएगा। सारे फंदों को अब हम यहाँ पे हाफ कर लेंगे यहाँ तक, फिर उसके बाद हम इसके आगे बटन पट्टी बनाना शुरू करेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, यहाँ से एक चीज़ यहाँ पे रह गई है कि इसकी लेंथ मैं आपको एक बार बता देती हूँ, ये मैंने बताना भूल गई पहले। तो यहाँ पे देखिए हमने यहाँ से यहाँ तक नौ इंच मैंने आपको बताया, यहाँ से यहाँ तक ये नौ इंच है। नौ इंच की कटिंग के बाद हमने आर्म होल की कटिंग स्टार्ट की थी। तो हमने आर्म होल की कटिंग से लेके यहाँ तक हमने बनाया है इसको, ये देखिए ये छः इंच के करीब है यहाँ पे, ये देखिए छः इंच मैंने इसको यहाँ तक बनाया है। और जो इसकी मूडे की हमारी ऊंचाई है यहाँ से यहाँ तक लेंथ है मूडे की पूरी, ये हमने छः इंच बुनी है। और यहाँ से टोटल हमारी जो लेंथ है वो है चौदह इंच के करीब। देखिए चौदह इंच को एक दो पॉइंट कम ऐसे हैं, चौदह इंच के करीब है, ठीक है। तो ये हमारी इस तरह से है और यहाँ से है, यहाँ से भी हमारा ये चौदह इंच है। जो हमारी चौड़ाई है इसकी वो भी हमारी चौदह इंच है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने हाफ पोर्शन इसका कर लिया है। यहाँ पे देखिए ये, ये इसके 65 स्टिचेस यहाँ पे हैं, 65 फंदे यहाँ पे, पैंसठ फंदे हैं। तो एक साइड को बत्तीस हो गए, एक साइड को तैंतीस मैंने यहाँ पे ले लिए। तो हमने अब क्या करना है कि यहाँ तक मैं इसको बनाते हुए आ रही हूँ। ये बत्तीस फंदे जो हैं, तैंतीस मैंने इस साइड को रखे हैं और बत्तीस हमने इस तरफ को रखे हैं। तो यहाँ तक मैं इसको बना लूंगी और ये बहुत ज़्यादा सिंपल बना रही हूँ मैं। घटाई हमारी कंप्लीट हो चुकी है और उसके बाद हम अब ये आगे का बनाना शुरू कर रहे हैं। तो इस तरह से अब हमने इसको बनाना है। जो ग्रीन कलर है उसको हम यहीं से साथ लेके चले जाएंगे आगे तक और इनको हमने उल्टा उल्टा बुनना है सबको, उल्टे और सीधे ही मैं बना रही हूँ। तो इस तरह से आप भी हाफ पोर्शन तक यहाँ तक बुनिए, फिर आगे मैं बताती हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए बत्तीस फंदे मैंने यहाँ पे बुन लिए पूरे। तो आगे हमने अब ये जो मार्कर है ना, इसको हम एक बार थोड़ी देर के लिए इस साइड को रख लेते हैं और यहाँ पर अब हमने जो ये वाला पोर्शन है इसको हम पहले बुनेंगे। तो ये हमारा इस साइड को आएगा बटन पट्टी यहाँ पर, तो इस पोर्शन को हम बुनेंगे। इस साइड मैं ले रही हूँ तैंतीस फंदे और इस तरफ रख रही हूँ मैं बत्तीस फंदे। तो यहाँ पे हमारी बटन पट्टी आएगी। तो इस तरफ से देखिए ये फंदे जो हैं हमने ऐसे ही हमने अब लास्ट तक चले जाना है इसको बनाते हुए। इनको हमने सिंपल ही बुनना है। तो फिर मैं जब राइट साइड पे आऊंगी तो फिर यहाँ पे जब पहुंचूंगी फिर बताती हूँ कि आगे हमने यहाँ से किस तरह से इसको बनाना है। तो ये अब हम सीधी साइड को बनाते हुए जा रहे हैं। ये भी हमने सीधे सीधे ही बुनने हैं फ्रेंड्स। जब हमारे आठ फंदे आगे रह जाएंगे ना, वो हम बटन पट्टी के लिए यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। तो, तो फ्रेंड्स ये देखिए अब यहाँ पे ये सात फंदे मेरे पास हैं। इस जो मार्कर लगा है इसके बाद दो, चार, छः और एक ये सात। अब यहाँ से हमने इन फंदों को उल्टा बुनना शुरू करना है। इनको दोनों तरफ से हमने उल्टा बुनना है। यहाँ पे ये सेंटर है ना हमारा, सेंटर के यहाँ से जो फंदे हैं इनको ये रहेंगे बटन पट्टी के, बटन होल इसमें आएंगे हमारे, तो पट्टी बनेगी। तो ये फंदे जो हैं सात फंदे हमारे, इनको हम उल्टा बुन लेंगे यहाँ से। तो ये देखिए अब ये हो गए ना। इसके बाद हम इस मार्कर को हटा देंगे और हम यहाँ से ही वापस मुड़ जाएंगे। अब हमने ये वाला पोर्शन जो है इसको अभी नहीं बनाना, अभी हम इसी पोर्शन को यहाँ पे बनाते जाएंगे ऊपर तक। ये देखिए अब यहीं से हम ऐसे इस फंदे को स्लिप करेंगे और यहीं से ये फंदे जो हैं इनको, जो सात फंदे हैं वो दोनों तरफ से उल्टे होंगे और बाकी फंदे जैसे चल रहे हैं वैसे ही जाएंगे उल्टे सीधे करके, ठीक है। तो ये सात फंदे जो हैं, ये पट्टी जो है मेरी, यहाँ पे मैं इसको वाइट बुन रही हूँ। दो, चार, पाँच, ये छः और ये सात, सात फंदे ये हैं। बाकी मैं यहाँ पे आगे कलर चेंज करूंगी तो यहाँ से मैं अपना ये ग्रीन वाला कलर जो है इसको आगे से चलाऊंगी।
अब यहाँ से मैंने ग्रीन वाला धागा जो है वो लगा लिया है। तो इसी धागे को अब हमने आगे लेके जाना है, क्योंकि अगर आप प्लेन बना रहे हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा सिंपल है कि एक ही रंग से बना रहे हैं ना, तो उसमें कुछ भी धागा वगैरह तो चेंज नहीं करना पड़ेगा, सीधा सीधा ही हमारा जाएगा। और यहाँ पे मैं दो कलर में बना रही हूँ, तो जो पट्टी है उसको मैं वाइट रख रही हूँ, जो हमारी काज वाली ये पट्टी बनेगी ना, इसको मैं वाइट रख रही हूँ। बाकी जो है उसको ऐसे स्ट्रैप बना रही हूँ जैसे दूसरे पल्ले में मैंने आपको बना के दिखाए है उसी तरह से। तो ये चार सिलाइयां हैं एक एक कलर की। तो अब हमने इनको ऐसे ही बुनना है दोनों तरफ से, यहीं से वापस मुड़ के यहाँ से फिर हम वापस मुड़ जाएंगे। जो हमारे ये पट्टी देखिए इस तरह से आएगी ना, ये उल्टी आएगी। अभी यहाँ पे थोड़े से कम दिख रहे होंगे, जैसे थोड़ी सी बड़ी बन जाएगी तो हमारी ये अच्छे से दिखना शुरू हो जाएगी। तो यहाँ से हम वापस मुड़ रहे हैं। अब इसको हम नापेंगे ना तो अपनी जो बैक वाला पल्ला बनाया है हमने, पिछला पल्ला जो बनाया है उसके साथ हम इसका नाप जो है वो ले लेंगे, क्योंकि आप भी पहले पिछला पल्ला बना लीजिएगा, फिर आपको नाप लेने में इजी हो जाता है। गले की घटाई करना और कुछ भी और भी नाप करना हो ना तो सही हो जाता है वो। तो यहाँ पे देखिए अब आगे हमारे जो ये बटन पट्टी है, बटन होल वाली पट्टी, यहाँ पे आगे तो इस धागे को हम ऐसे आगे लेके आएंगे और इसको हम ऐसे उल्टा उल्टा बुनेंगे। यहाँ से जो सात फंदे हैं उनको उल्टा बुनेंगे दोनों तरफ से। अब ये देखिए ये सात फंदे हमारे हो गए। तो हमने अब यहीं से ही वापस मुड़ जाना है। ये देखिए, और यहाँ पे हमारा गैप आना शुरू हो जाएगा। तो ये एक सिलाई बुनने के बाद अंदाजा होने लग जाएगा कि हमने कहाँ से मुड़ना है। अब यहाँ से ही हम वापस मुड़ जाएंगे, इस तरह से स्लिप करेंगे और बाकी फंदे जो हैं उनको अभी मैं वाइट से बना रही हूँ ना, तो इसी धागे को हम यहाँ पे सात फंदे बुनने के बाद इस धागे को यहाँ पे छोड़ देंगे और आगे हम अपना ग्रीन कलर लेके जाएंगे। भी इस तरह से धागा लगाएं तो यहाँ पे क्रॉस जरूर करें, ऐसे क्रॉस करके इस तरह से क्रॉस करें, फिर ऊपर से निकालें तो यहाँ गैप नहीं दिखता। जो एक नहीं तो अगर अलग अलग धागों को ऐसे रखेंगे ना, क्रॉस नहीं करेंगे तो यहाँ पर गैप दिखना शुरू हो जाएगा बाद में। तो अभी इस तरह से हम इनको बुनते हुए आगे जाएंगे। ये देखिए जब आप थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा फिर आपको अच्छी तरह से दिखने लग जाएगा। अब देखिए हम यहाँ पे आगे बटन पट्टी के पास फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए ये जो धागा है ना ग्रीन वाला, इसको ऐसे रखेंगे और व्हाइट वाले को इस तरह से क्रॉस करके आगे लेके आएंगे और यहाँ पर अच्छी तरह से ऐसे बुनाई करेंगे उल्टे फंदे और पिछले धा, एक ग्रीन धागे को अच्छी तरह से खींच देंगे ताकि यहाँ पे गैप ना नजर आए, गैप ना बन जाए, कहीं जाली जैसी बन जाएगी ना अगर आप अच्छे से धागे को नहीं खींचेंगे तो। तो धागा थोड़ा यहाँ पे टाइट कर देना है। तो ये फंदे, सात फंदे हमने उल्टे बना लिए इस तरह से। तो ये चल पड़ी हमारी यहाँ पे पट्टी शुरू हो गई। तो यहीं से वापस मुड़ जाना है और फिर हमने इसको बुनना है। तो अभी थोड़ा सा बुनने के बाद हमने इसमें काज बनाना है। तो अभी थोड़ा सा हुआ है, थोड़ा सा दो तीन सिलाइयां और बुनेंगे, फिर इसमें हम काज बनाएंगे, बटन होल बनाएंगे यहाँ पर, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब देखिए हमने इतना पोर्शन इसका बना लिया और यहाँ पर अब हमने यहाँ पे बटन होल एक बनाना है। तो यहाँ पे देखिए अभी मेरा एक फंदा इसका बचा हुआ है और ये बाकी हमारे बटन पट्टी के हैं। तो यहाँ पे हम तीन फंदे यहाँ पे बुन लेंगे, धागे को आगे करेंगे इस तरह से और तीन फंदे ऐसे उल्टे बुन लेंगे। तो तीन हो गए। उसके बाद अब हम यहाँ पे जाली डालेंगे, ऐसे करके जाली डाली और दो फंदे आगे के एक साथ हम यहाँ पे बुनेंगे। ये तो फ्रेंड्स आपको आता भी होगा, लेकिन यहाँ पे मैं शेयर भी कर दे रही हूँ। तो ये जो एक फंदा हमारा यहाँ पे कम हुआ वो जाली से बढ़ गया और यहाँ पे देखिए होल भी बन गया हमारा, बटन होल भी बन गया इसमें। तो इस तरह से ये, ये देखिए इतनी लेंथ मैंने यहाँ पे बना ली है, दो इंच के करीब हमारा ये बन गया है। तो इस तरह से बटन होल यहाँ पे बन गया। अब यहीं से हम घूम जाएंगे और जो हमने बटन होल वाली जाली है ना उसको भी हमने यहाँ पे उल्टा ही बुन लेना है और बाकी फंदे हम जैसे बुनते आ रहे हैं वैसे ही हमने बुन लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे ये होल बन गया, बटन होल, ठीक है। बच्चे का स्वेटर है तो इसमें छोटा ही हमें बनाना है। अगर हम बहुत बड़े बड़े स्वेटर बनाते हैं तो उसमें हम बड़े बटन होल भी बनाते हैं, तो वो मैं आपको किसी और दिन शेयर कर दूंगी कि किस तरह से हमने बड़े बटन होल बनाने होते हैं, जो बड़े बटन के लिए होते हैं ना, बहुत बड़े बड़े बटन जो भी लगते हैं कार्डिगन वगैरह में, उसका बटन होल थोड़ा अलग ढंग से बनता है, अलग तरीके से बनता है। ये अभी मैं बुन लेती हूँ थोड़ा ऊपर तक, फिर आपको दिखाती हूँ कि कितना हमने एक बटन होल इसमें अभी हमने और बुनना है, डालना है। दो बटन होल हमें इसमें चाहिए। तो ऐसे ही मैं थोड़ा और ऊपर तक बुन लेती हूँ, इसकी लेंथ जो है ना वो कंप्लीट कर लेती हूँ इसी तरह से। फिर आपको बताती हूँ कि दूसरा जो ये वाला साइड है वो भी हमने कैसे बुनना है और इसकी पट्टी को हमने कैसे बनाना है, जिसमें बटन लगेंगे वो वाली पट्टी हमने किस तरह से बनानी है। तो ये देखिए यहाँ पे ये आ गया ना बटन होल, तो इसी तरह से मैं आगे ऊपर तक बुन लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स एक साइड का हमारा ये बन गया, ये देखिए।
और ये आर्म होल है, ये देखिए यहाँ से, और ये इसमें एक बटन होल ये बना, एक दूसरा ये वाला बना यहाँ पर। दो मैंने यहाँ पे बटन होल बना लिए। और अब हमने दूसरी साइड वाला जो है, इस इस तरफ़ वाला जो साइड है, वो अब हमने बनानी है। तो एक बार हम इसको भी नाप लेते हैं। देखिए इसमें भी बराबर हमारे स्ट्रैप डाले हैं मैंने, पाँच पाँच स्ट्रैप हैं इसके ग्रीन कलर के। तो यहाँ से ये देखिए इनको भी हम नाप लेंगे। ये देखिए बिल्कुल कंप्लीट हो गया यहाँ से और यहाँ तक। ये देखिए इस तरह से। तो अब हमने जो इस तरफ़ का बनाना है ना, वो अभी देखिए किस तरह से हमने इसको बनाना है। तो ये फ्रेंड्स देखिए बटन वाली, ये काज वाली जो बटन होल वाली पट्टी हमारी कंप्लीट हो गई। अब हमने यहाँ पे बटन वाली पट्टी जो है वो यहाँ पर बनानी है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ से हमने बनाना स्टार्ट किया था ना ऊपर को, तो ये हमारी बटन पट्टी ये वाली है। अब हमने बटन होल वाली पट्टी, सॉरी, तो यहाँ से देखिए सात फंदे हमने इधर को उठा लेने हैं। तो यहाँ से आप उठा सकते हैं इस तरह से, जो ये उल्टे उल्टे फंदे दिख रहे हैं ना, इस तरह से हम इनको बना भी सकते हैं और यहाँ से इनको ऐसे उठा भी सकते हैं। देखिए ये जो है ना, ये इनको आप इस तरह से उठा लीजिएगा या साथ साथ बुनते जाइएगा, वो जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो आप कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए दो चार पाँच हो गए। अब ये दो फंदे रह गए हमारे, तो ये और एक ये, ये देखिए यहाँ पे ये पाँच फंदे, सात फंदे हमने यहाँ पर उठा लिए, दो चार छह और एक ये सात। इसी तरह से इस पट्टी के नीचे से, सबसे नीचे से हमने इनको उठा लेना है और यहीं से बनाते हुए फिर हमने इधर को जाना है, क्योंकि हम इस तरफ से बनाते हुए आए थे ना, तो इस साइड से अब हमने इसको बुनते हुए इधर को जाना है। ये सीधी सिलाई मैंने ऐसे बनानी है यहाँ से इस तरह से। तो यहाँ पे मैं धागा लगा के फिर आगे इनको बुनना शुरू करती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए मैंने धागा लगा लिया और इस तरह से हमने इनको बनाते हुए चले जाना है। अब उल्टा उल्टा इन इन फंदों को हमने बनाना है। तो एक और ये हमारा दो और यहाँ पे तीन, जो ये धागा मैंने लगाया है ना इसको अच्छी तरह से इसमें कवर कर देना है। चार पाँच, छ और ये सात। ये सात फंदे हमारे यहाँ पे उल्टे आ गए। ये हैं पट्टी के फंदे। अब हमने धागे को पीछे करना है और बाकी फंदे सीधे सीधे बुनने हैं, जैसे हम पहले बुन रहे थे उसी तरह से। तो बाकी फंदे हमने ऐसे ही बुनना है। बस इनको हमने जो पट्टी के फंदे हैं इनको बिल्कुल सीधा बुनते चले जाना है, इसमें कोई काज नहीं बनाना, कुछ भी नहीं बनाना, बस उल्टे उल्टे आपने ये बुनने हैं। तो ये फंदे देखिए इसके बिल्कुल पीछे ऐसे आ जाएँगे। ये बहुत आसान तरीका है ये। इसके पीछे से इस तरह से उठाइए और इनको आप साथ साथ बुनते चले जाइए इसी तरह से। तो इनको हमने बिल्कुल सीधा इसकी लेंथ के बराबर यहाँ तक बुनना है। फिर हम आगे इसमें आपको बताएँगे कि आगे हमने कॉलर जो है वो किस तरह से बनानी है। ये बहुत ज़्यादा सिंपल तरीका फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रही हूँ, लेकिन अगर आपको कोई और तरीका चाहिए होगा, जैसे वी शेप में बनती है कॉलर या राउंड नेक पे कॉलर बनती है, तो वो भी मैं आपके साथ बाद में शेयर कर दूंगी। तो यहाँ पे मैं आपको बहुत सिंपल, क्योंकि बहुत छोटे बच्चे का स्वेटर है ना ये, तो इसमें इस तरह से भी बहुत अच्छे तरीके से ये कॉलर जो है वो बन जाती है और बहुत ज़्यादा आसान है। जो हम हमारे फ्रेंड्स बिगनर्स हैं ना, जो बिल्कुल नए नए बनाना सीख रहे हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ईजी तरीका है, क्योंकि इसमें हम साथ साथ ही जो कॉलर है वो गले इसके साथ ही बना देंगे और उसके लिए अलग से फंदे हमें उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और दूसरे कई तरह से ये बनती है जिसमें पहले घटाई होगी, फिर उसके बाद बाद में सारा स्वेटर बनने के बाद उसको ऊपर से फंदे उठाए जाएंगे, तो वो भी एक अलग तरीका है। जैसे हम बड़ों के लिए बनाएंगे तो उस तरह से हम इस कॉलर को बनाएंगे। हमने ग्रीन धागा जो है वो अटैच कर लिया और इसको अब हमने यहाँ पर बनाते हुए चले जाना है। और धागा आप कभी भी लगाए ना फ्रेंड्स तो उसको अच्छी तरह से ऐसे छुपा दीजिएगा इस तरह से, ताकि सफाई आए आपकी स्वेटर बनाने में। कहीं से भी धागे जो है ना इधर उधर निकलने नहीं चाहिए, तो अच्छे नहीं लगते धागे स्वेटरों में ऐसे निकले हुए। पूरी सफाई से आप अगर लंबे धागे हैं तो उनको सुई से पिरो के अच्छी तरह से अंदर अंदर की तरफ को सेट कर दीजिएगा। तो अब हमने इसी तरह से इसको ऊपर तक बनाते जाना है। ये आगे हमारे पट्टी के फंदे, इनको हमने अब इसी तरह से बुन लेना है। तो ये यहाँ पे आ गया। अब हम यहाँ से मुड़ जाएंगे और ये पट्टी के फंदे हैं, इनको भी हमने ऐसे ही बनाते हुए अब चले जाना है। तो फ्रेंड्स इसको मैं ऐसे लेंथ पूरी बना लेती हूँ इसकी ऊपर तक, फिर आगे हम शेयर करते हैं कि कॉलर हमने किस तरह से बनानी है। देखिए ऐसे हमारी पट्टी ये आएगी ऊपर को। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा ये कंप्लीट हो गया, ये बटन पट्टी इस तरह से कंप्लीट हो गई और आर्म होल से लेके ऊपर तक की लेंथ जो है इसकी जितनी हमने दूसरे पल्ले की रखी है ना, पिछले वाले बैक पार्ट की रखी है, उतनी हमारी ये कंप्लीट हो गई।
दो हमने इसमें बटन होल बनाए और यहाँ पे सात सात फं, सात फंदे हमने बटन पट्टी के रखे, इतने ही हमने नीचे रखे। तो नीचे मैंने सेम कलर ही लगा दिया है क्योंकि बिल्कुल अंदर ही रहेगा, तो बाहर मैंने थोड़ा सा डिज़ाइन के लिए ये वाइट वाला दिया है। अगर आप, आप भी दो कलर का बना रहे हैं तो जैसे आपको ठीक लगता है, अगर आप यही कलर ऊपर देना चाहते हैं तो ये आप दे सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो अब फ्रेंड्स हमने क्या करना है कि जो हमारा ये देखिए ये अलग अलग पीस है ना, तो अब हमने जो ये हमारा बैक पार्ट है इसको इसके ऊपर रखेंगे ऐसे, और ऊपर से हमने इसको यहाँ से ज्वाइंट कर लेना है। जैसे ये आ रहा है ना हमारे, ये यहाँ से हमने सिलाई से ही इसको यहाँ पर ज्वाइंट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने चाहिए तीन सिलाइयाँ, दो पे तो हमारे फंदे लगे हुए हैं। यहाँ से हमने देखिए किस तरह से इसको करना है कि ये जो हमारे इसके फंदे हमारे पास है ना, इनका हमने आधा कर लेना है। यहाँ पे जितने पट्टी के अलावा हमारे पास फंदे हैं उनको हमने आधा कर लेना है और आधे फंदे हमने यहाँ पर इसके साथ जोड़ लेने हैं। तो यहाँ से यहाँ तक हमने सोलह फंदे जो हैं वो वाइंड ऑफ कर देने हैं एक साथ। यहाँ से इसको जोड़ देना है सोलह फंदे, सोलह इसके और सोलह ही बैक पोर्शन के। तो इनको हमने आपस में घटा देना है यहाँ तक, और फिर उसके बाद जो फंदे बचेंगे उनको हम गले में यूज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने किस तरह से इसको करना है। हम एक सिलाई और ले लेंगे और इन दोनों को हमने आपस में इस तरह से हम एक धागा जो है उसको निकाल देंगे। यहाँ पे हमारे दोनों के साथ ही धागे लगे हुए हैं ना, तो एक को हम निकाल देंगे और एक को रखेंगे इसके साथ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने वैसे आपको बहुत सारी वीडियो में इस तरह से घटाना बताया हुआ है, लेकिन यहाँ पे मैं फिर से बता देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए एक फंदा हमने सामने वाली सिलाई से ले लिया और एक हम इस सिलाई से ले लेंगे ऐसे करके। तो अभी जैसे हमारे पास ये धागा है ना, इसको हम इस तरह से लेंगे और इन दो फंदों का हमने यहाँ पर एक बना देना है। ये दो फंदों का एक बन गया। फिर हम एक फंदा इस सिलाई से ऐसे लेंगे और एक इससे लेंगे इस तरह से, तो एक फंदा और दो का बना देंगे ऐसे करके। अब यहाँ पर ये जो फंदा है ना, इसको हम दूसरे फंदे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे, ऐसे उठाएंगे, इस फंदे को इस तरह से उठाएंगे और इसके ऊपर से ऐसे निकाल देंगे। तो यहाँ पे हमारा ये एक फंदा रह गया, यानी हमारे वैसे दो फंदे कम हो गए, लेकिन यहाँ पे हमारे चार फंदे कम हो गए, दोनों का एक एक। तो इनको हम दो फंदे गिनेंगे, ठीक है। तो फिर हम एक सामने से फंदा उठाएंगे, एक इससे उठाएंगे और यहाँ पर हमने फिर दो का एक कर लेना है और इसको हमने फिर से इसी तरह से ऐसे फंदे को पिछले वाले को उठाना है और ऊपर वाले से क्रॉस कर देना है। तो दो फंदे हमारे यहाँ पे कम हो गए।
अब यहाँ पे एक फंदा इसी तरह से दोबारा हम ऐसे करेंगे, आमने सामने से एक एक फंदा उठाएँगे ना और इनका एक करेंगे। तो ये होगी हमारी यहाँ पे सिलाई दोनों की, जो हमने स्वेटर को सिलना है ना, तो इस तरह से ये सिलाई होगी और उसके ऊपर से अब ये वाइंड ऑफ हो गया। तो यहाँ से उठा के यहाँ से ऐसे बुनाई करेंगे ना तो उसको ये सिल जाएगी आपस में, इसकी स्टिचिंग हो जाएगी। और उसके बाद इसको ऐसे घटा देंगे तो ये वाइंड ऑफ हो जाएँगे हमारे फंदे। तो आप इसी तरह से ना सोलह फंदे यहाँ पे बंद कर लें। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने ये सोलह फंदे मुझे थोड़े से कम लग रहे थे तो मैंने दो फंदे यहाँ पे और कम किए, यानी टोटल मैंने यहाँ पे अठारह फंदे कम किए। यहाँ पर आप देख लीजिएगा कि आपके पास कितने फंदे हैं और उसके हिसाब से आपने यहाँ पे थोड़ा सा अंदाज़ा लगा लेते हैं, क्योंकि कई बार ऊन जो होती है ना, जैसे ये थोड़ी सी मोटी ऊन है और फर वाली ऊन है, ये तो ये स्वेटर थोड़ा खुलने वाला होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे अठारह फंदे बंद किए। तो अगर आपके पास थोड़ी पतली वूल है तो आप सोलह भी कर सकते हैं, जो सिंगल जो बिना फर की होती है ना तो उसमें आप सोलह भी कर सकते हैं और अठारह भी कर सकते हैं, तो दो फंदों का कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे ये मैंने इस तरह से वाइंड ऑफ कर दी। अब यहाँ पर ये जो फंदा एक बचता है इसको अब हम यहीं पे इसी सिलाई में रख देते हैं, इसी साइड को। और आपने ये ध्यान रखना है कि आपने कंधे की साइड से, जैसे इधर से आर्म होल की कटिंग करी है ना, उस तरफ से आपने बंद करना इसको शुरू करना है। तो ये जो बाकी फंदे हैं मेरे, इनको मैं इसी सिलाई पे यहाँ पे एक ही सिलाई पे यहाँ पर ले लूंगी। जो मेरी ये वाली सिलाई है ना, इस पे मैं इन फंदों को यहाँ पे चढ़ा लूंगी। फिर आगे के जो फंदे हैं उनको हम दूसरी तरफ से यहाँ पे वाइंड ऑफ करेंगे, यहाँ से इस तरफ से दोनों को इसी साइड से, इस साइड से वाइंड ऑफ करते हुए हम इस तरफ को आएंगे। तो मैं इनको एक साइड सिलाई पे डाल के फिर आप आगे बताती हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए अब मैंने सिलाई को इस साइड को ले लिया है और एक जो है मैंने यहाँ पे टू पॉइंटेड जो नीडल होती है ना उसके ऊपर मैंने दोनों तरफ से जो सिलाई गले की होती है उस पर ही मैंने डाल दिया था। तो ये भी हमारे साथ जो है ना इजी हो जाता है हमारे लिए। अगर हम इस तरह से सिलाई पे ये फंदे लास्ट में डाल देते हैं ना, जैसे हम दूसरी सिलाई पे फंदे उतारते हैं तो हमारे लिए ईजी हो जाता है, किसी भी साइड को हम इससे बुनाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक साइड वाली मैंने ऐसे किनारे पे ले आई हूँ और एक साइड पे हमने धागा भी है इधर को और इस साइड से हमने इनको घटाना भी शुरू कर देना है। तो यहाँ पे देखिए एक सिलाई मैंने और ले ली है और इसी तरह से हमने एक फंदा हम इधर से उठाएंगे और एक हम इधर से उठाएंगे और इस तरह से हम इनको वाइंड ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर भी मैं अठारह फंदे ही कम कर रही हूँ। और फ्रेंड्स अगर हमारे पास बड़ा बच्चा होता है ना, बड़े बच्चे के लिए हम बना रहे हैं, जैसे सात आठ साल का हो या दस बारह साल का हो, तो उनके लिए हम ज़्यादा फंदे यहाँ पे रखते हैं। और थोड़ा सा हमारी ऊन के हिसाब से भी हम फंदे लेते हैं कि अगर बारीक वाली ऊन है, बहुत पतली वाली ऊन है ना, तो उसके ऊपर हम बाईस फंदे पच्चीस फंदे ऐसे लेते हैं। तो ये वाली ऊन थोड़ी सी मोटी है, अगर फर वाली ऊन आप ले रहे हैं तो उसमें आप थोड़े कम फंदे कटाइएगा और कम फंदे ही हम वहां पर रखते हैं।
तो ये थोड़ा सा अंदाज़ा आपको खुद भी लगाना पड़ेगा, क्योंकि आपके पास कौन सी ऊन है वो तो आप उसी तरह से अंदाज़ा लगाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये अब हमारे पास दो फंदे आगे और इनको हमने इसी तरह से ऐसे वाइंड ऑफ कर देना। हम एक फंदा फिर इधर से उठाएंगे, एक इधर से उठाएंगे और इन दोनों को आपस में ऐसे बनाएंगे और इनको आपस में इसी तरह से एक दूसरे के ऊपर से ऐसे पास कर देंगे तो फंदा हमारा कम हो जाएगा और इसकी स्टिचिंग भी हो जाएगी। तो वो मैं अभी आपको ये कर देती हूँ, फिर मैं दिखाती हूँ कि कैसा लग रहा है ये, और उसके बाद हम कॉलर बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मेरे तीन फंदे कम हो गए हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए इधर से भी वाइंड ऑफ हो गया और इधर से भी वाइंड ऑफ हो गया, ये देखिए। और ये बीच में हमारे पास अब फंदे जो हैं वो बच गए हैं, तो इनको अब हमने एक सिलाई पे ले लेना है। यहाँ पे इसी सिलाई पे मैं सारे फंदों को ले लूंगी और फिर उसके बाद बताऊंगी आपको कि कॉलर हमने कैसे बनाना है। और इसमें मैं लगाऊंगी ऊपर ग्रीन कलर, कॉलर जो है वो ग्रीन कलर की बना दूंगी ऊपर से, क्योंकि मेरे पास ये ग्रीन कलर ज़्यादा है और वाइट कम, वाइट कम है। तो अभी इसकी बाजू भी बनानी है ना, तो उस तो फ्रेंड्स यहाँ से मैंने वाइट धागा जो है इसमें लगा दिया और अब हमने इनको इस तरह से बुनते जाना है। मैं सारी सिलाइयाँ अब उल्टी उल्टी ही बुनूंगी, कॉलर जो है ना सारा उल्टी उल्टी सिलाइयों से बनाऊंगी ऊपर को। और यहाँ पे बताती हूँ कि फंदे जो है ना वो कहाँ जैसे बनाने हैं। तो ये तो शुरू में पट्टी के फंदे हो गए हमारे, जो सात फंदे निकल गए ना पट्टी के, ये वो वाले हैं। इसके बाद हम जैसे इसके जॉइंट पे आएंगे ना तो यहाँ पे हम यहाँ पे फंदे बढ़ा लेंगे, पर पहले हम इस धागे को अच्छी तरह से सेट कर देंगे ताकि हमारा धागा जो है ना बाद में फिर गंदा ना दिखे। तो देखिए अब यहाँ पे हम जॉइंट पर आने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा यहाँ पे गैप नजर आता है, जहाँ पे गैप नजर आएगा ना वहां पे हमने ये जो यहाँ पे उल्टा फंदा है ना इसको हमने उठा के इस तरह से एक तो हमारा ये बढ़ गया, ठीक है, एक फंदा और यहाँ से हम उठा लेंगे थोड़ा सा नीचे से इस तरह से, तो हमारा गैप जो है ना वो बिल्कुल भी इसमें नहीं रहेगा, जो जाली जैसी बन रही है। और ये तो हमारा वही वाला फंदा है जो हम यहाँ पे घटाए थे, और इसको अच्छी तरह से यहाँ पे खींच लेंगे और यहाँ पर एक नोट भी लगा देंगे। तो अब यहाँ पर भी हमने दो फंदे हमने यहाँ पे बढ़ाए, दो ही हम यहाँ पे बढ़ा देंगे। तो ये एक फंदा ऐसे उठा दिया हमने, नीचे से आपने जो उल्टे धाग उल्टा फंदा है ना नीचे से वो आपने उठाना है। यहाँ पे देखिएगा, ये आप यहाँ पे देख रहे होंगे ना, ये वाला उल्टा फंदा जो है, तो इसको हम ऐसे उठा लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसको बुन लेना है।
तो गैप यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। और जो वाइट धागा है उसको इस तरह से हम आगे लेके चले जाएँगे। अब बाकी फंदों को हम ऐसे ही आगे तक बनाते चले जाएँगे। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे बढ़ा लिए चार फंदे, दो हमने यहाँ पे बढ़ाए, दो यहाँ पे बढ़ाए। अब यहाँ जैसे ये सेंटर जैसा आ जाएगा ना, तो दो फंदे यहाँ पे बढ़ा लेंगे और चार फंदे हम यहाँ पे बढ़ा देंगे। तो बस इतने फंदे हमारे काफी हो जाएँगे, क्योंकि बच्चा बहुत छोटा है उसके हिसाब से हम बहुत ज्यादा फंदे नहीं बढ़ाएँगे, बस इतने से ही बढ़ाएँगे। चार, आठ और दस फंदे हमारे बढ़ जाएँगे इसमें। तो जैसा आ गया तो यहाँ पर भी अब हम एक फंदा यहाँ पे बढ़ा देंगे। तो यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे भी आप ये उल्टा फंदा उठा लीजिए, या फिर आप एक फंदे के दो भी बना सकते हैं। जिस तरह से आपको बढ़ाना आता है उस तरह से बढ़ा दीजिएगा। पर यहाँ पे जो गैप होता है ना, तो इसी तरह से नीचे से फंदा उठाना, जैसे मैंने उठा के आपको दिखाया, तो गैप यहाँ पे बिल्कुल नहीं रहेगा। अब जैसे हम यहाँ दोबारा बुनाई करेंगे तो ये बिल्कुल सही हो जाएगा, यहाँ पे गैप बिल्कुल नहीं दिखेगा। फिर एक फंदा और हो गया। अब सेंटर में हमने दो फंदे यहाँ पे बढ़ा दिए। आपको जैसे भी बढ़ाने आते हैं आप बढ़ा दीजिएगा, बाकी हम ऐसे ही बुनते जाएँगे दोनों तरफ से उल्टा उल्टा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे भी गैप आ गया ना, तो यहाँ पर भी हमने यहाँ से फंदा उठा लेना है। तो ये हमारा यहाँ पे उल्टा फंदा है, तो एक फंदा हम यहाँ से इसको उठा लेंगे इस तरह से, एक हो गया। अब एक फंदा यहाँ जैसे उठा देंगे तो हमारे ये दो फंदे बढ़ जाएँगे यहाँ पे इस तरफ को। अब ये बीच में जो फंदा एक घटा घटाने के बाद जो एक फंदा बना था वो है ये, और उसके बाद ये जो धागा है इसको अच्छी तरह से जैसे मैंने खींच लिया ऐसे खींच लेंगे, और उसके बाद इसको यहाँ पे हम अच्छे से गांठ लगा देंगे या नोट लगा देंगे ऐसे, ताकि ये हमारा धागा कहीं बाद में उधड़ ना जाए। और अब हमने यहाँ से भी दो फंदे उठा देने हैं, ठीक है, क्योंकि उस कॉर्नर इस साइड पे भी हमने चार फंदे बढ़ाए थे, तो यहाँ पर भी हम चार ही बढ़ाएँगे। तो ये दो हमने बीच में बढ़ा दिए। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पे आपको थोड़ा अच्छे तरीके से समझा रही हूँ ताकि आपसे कोई गलती ना हो और आपको समझ आ जाए, इस करके थोड़ा सा धीरे धीरे बता रही हूँ। अगर आपको लगेगा कि हाँ वीडियो लंबा ऐसे हो रहा है तो आप यहाँ पे स्किप कर सकते हैं। जिस फ्रेंड्स को आता है पहले से वो वीडियो यहाँ पे स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और जिन फ्रेंड्स को नहीं आता, जो अभी सीख रहे हैं ना, वो अच्छी तरह से देख लें, और अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप पूछ सकते हैं, मैं आंसर ज़रूर दूँगी, ठीक है।
तो अब हमने यहाँ पे बढ़ा लिए दस फंदे फ्रेंड्स। तो एक बार मैं गिन के आपको बता देती हूँ कि हमारे ये टोटल फंदे कितने हमारी कॉलर में यहाँ पे हुए हैं। और ये बिगनर्स के लिए बहुत अच्छे तरीके से कॉलर है, आपको फ्रेंड्स कोई भी दिक्कत नहीं आएगी इस कॉलर में, बहुत इजी वे है ये कॉलर बनाने का। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको कोई भी कुछ भी पूछना हो तो आप पूछ लीजिएगा। तो यहाँ पे अब सीधी सिलाई हमारी आ जाएगी। तो मैं ये सीधी सिलाई करके और एक बार फिर फंदे गिन लेती हूँ, फिर मैं आगे आपको बता देती हूँ कि हमारे पास टोटल फंदे कितने आए हैं ये। तो फ्रेंड्स ये देखिए इसका कॉलर हो गया तैयार। और इसमें ना मैं आपको बताने वाली थी कि इसमें कितने फंदे हमने पूरे किए हैं। इसमें हमने दस फंदे बीच में बढ़ाए थे, तो अब हमारे पास थे ये सेवेंटी फाइव फंदे, यानी पचहत्तर फंदे हमारे पास पूरे टोटल हैं ये इस कॉलर में। तो अगर आप पतली वाली ऊन ले रहे हैं ना, सिंपल वाली जो होती है ना, उसमें थोड़े से फंदे आप ज़्यादा रख लें, वो बहुत ज़्यादा बारीक रहती है, और थोड़े थोड़े से पाँच सात फंदे और ज़्यादा इसमें ऐड कर कर सकते हो। और बड़े बच्चे के लिए बना रहे हैं या बड़ों के लिए बना रहे हैं ना, तो उसकी थोड़ा सा घटाई अलग से रहती है, उसका यहाँ से कटिंग होती है और यहाँ पे फंदे उठाए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से हमने इसको बना लिया है और ये अच्छे से भी आ जाएगी, क्योंकि छोटे बच्चे की है, बड़ों की भी हम ऐसे बना सकते हैं, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है कि बड़ों की हम ऐसे नहीं बना सकते, बड़ों की भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए हमने जो यहाँ पे सिलाइयाँ इसमें बनाई हैं वो यहाँ पे देखिएगा, जो मैंने यहाँ पर्ल की लाइनें बनाई हैं वो मैं आपको यहाँ गिन के बताती हूँ और इंची टेप से भी नाप देते हैं हम। तो यहाँ से देखिए ये स्टार्ट किया था हमने, ये तीन इंच मैंने यहाँ पे बुना है इसको, ठीक है, टोटल तीन इंच है ये। और इसमें जो लाइनें हैं वो है ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, बारह पर्ल की लाइनें इसमें हैं, यानी टोटल हमारी चौबीस सिलाइयाँ इसमें लगी हैं, सो चौबीस सिलाइयाँ हमने इसमें बनाई हैं, तो हमारा इतना ये बना है। तो अब हमारे ये बच्चे के हिसाब से ये कॉलर काफी है, जितना बड़ा हमारा ये स्वेटर बन के आ रहा है। तो इसको ना अब हमने बंद कर देना है। ये हमने बिल्कुल सीधा बुना, इसमें हमने कुछ भी घटाई और बढ़ाई कुछ नहीं, बढ़ाया तो है थोड़े से फंदे, लेकिन घटाया हमने इसमें कुछ भी नहीं है। ये बिगनर्स के लिए बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स, तो आप इसको जरूर ट्राई करें और बड़ों के लिए भी आप इस तरीके से बना सकते हैं, अच्छा लगेगा ये बन के। तो इसको अब हम बंद कर देते हैं। हमारी ये कॉलर की जो इसकी चौड़ाई है वो काफी हो चुकी है और बड़ों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा और ज्यादा यहाँ पे बना लें, थोड़ी सी और चौड़ी यहाँ पे रख लें, कुछ सिलाइयां और आठ दस सिलाइयां यहाँ पे और बनानी पड़ेगी तो अच्छे से आएगी ये। तो चलिए इसको घटा देते हैं अब हम। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने ये दो दो फंदे जो है ना, इनको हमने इस तरह से लेना है और इनको अब हमने बाइंड ऑफ कर देना है। दो फंदों को एक साथ लिया और फिर उसके बाद दो फंदों को, जो पिछला फंदा है ना, उसको भी हमने अगले वाले फंदे के साथ ऐसे मिला देना है। पहली बार दो फंदे लेने हैं और उसके बाद जो एक फंदा बचेगा वो आगे उससे एक फंदा और उठा के उसके साथ ऐसे मिला देना है और फिर हमने इसको वाइंड ऑफ कर देना है। बहुत टाइट नहीं घटाना है इसको, हल्के हाथ से आप इसको घटाएं ताकि हमारी कॉलर ना लूज लूज आए, कसी हुई ना आए, क्योंकि ये एंड पार्ट होगा तो अगर ये कसा हुआ होगा तो अच्छा नहीं दिखेगा। तो थोड़ा लूज ही आप इसको बाइंड ऑफ करें, ठीक है। तो अच्छी तरह से ये आएगा, सफाई से आ जाएगा फिर ऐसे करके। ये देखिए इस तरह से थोड़ा लूज ही रहे पर साफ सुथरा होना चाहिए इस तरह से। तो इस तरह से मैं ये सारा बंद कर लेती हूँ, फिर आगे आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने इसकी घटाई कर दी। तो अब यहाँ पे ना लास्ट में ये एक फंदा बच गया है, तो इसको क्या करना है हमने कि एक बार और इस फंदे को इस तरह से यहाँ पे एक बार ऐसे बुन लेना है और यहाँ से थोड़ा सा लंबा धागा जो है ना हमने ऐसे कट करना है और इसको ऐसे खींच देना है। अब ये जो धागा है इसको सुई में पिरोना है और अंदर की साइड को इसको हमने सेट कर देना है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी ये जो है ना ये अंदर की साइड को जाएगी, सीधी साइड जो है वो इस स्वेटर की जो सीधी साइड है वो साइड हमारी ऐसे इसमें उल्टी साइड रहेगी इस तरह से। तो ये जो धागा है इसको हम सुई में डालेंगे और इसको देखिए अच्छे तरीके से इसमें हम इस सेट कर देंगे ताकि ये दिखे ना इस तरह से। और यहाँ से यहाँ तो हमने अच्छी तरह से इसमें गांठ लगा दी है, नोट लगा दी है, और उसके बाद ना ऐसे पिरोते हुए आप इसको ले जाइएगा। जो जो उल्टे उल्टे फंदे हैं ऊपर ऊपर से उठाने हैं, ज्यादा अंदर से नहीं उठाने, नहीं तो दूसरी साइड निकल जाएगा ये इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बनाइए, है ना। अब ये हमारे यहाँ से बटन पट्टी और ये सीधा बना ऊपर को, पहले आप ये देखिए सीधा बना ये बिल्कुल। अब हमने इसको इस तरह से मोड़ देना है, तो ये हमारा यहाँ पे कॉलर निकल के आ गया इसका।
ये हमारी पट्टी के साथ और इस तरह से यहाँ पे हमने हमने लगा लेने हैं बटन और ये बन गया इसका कॉलर। ये देखिए कितना अच्छे से इसका कॉलर बन गया ना, और हमें ज़्यादा इसमें मेहनत भी नहीं करनी पड़ी, कोई घटाना भी नहीं पड़ा, कितने फंदे रखने हैं उसका भी अंदाज़ा नहीं लगाना पड़ा। तो इसी में से ही हमारा कॉलर जो है ये हमारे स्वेटर का कॉलर बिल्कुल सेट होके आ गया। तो यहाँ पे हम लगा लेंगे इसके बटन। ये हमारा ऐसे बन गया। अब इसका जो बाजू है ना वो नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको इसका बाजू शेयर करूंगी। तो आपको फ्रेंड्स ये कैसा लगा ये देखिए इस तरह से मुझे ज़रूर बताएं और बना के ज़रूर देखें। अगर आपको ये थोड़ी सी बड़ी लग रही है तो आप यहाँ पे कम सिलाइयाँ बना लें। जैसे मैंने यहाँ पे चौबीस सिलाइयाँ बनाई हैं, चौबीस हाँ चौबीस से छब्बीस सिलाइयाँ बनाई हैं। इस तरह से आप इसमें थोड़ी सी कम सिलाइयाँ बना लें, आप बाईस सिलाइयाँ बना लें इसमें अगर आपको थोड़ा सा बड़ा दिखता है तो। इसी हिसाब से अगर आपको थोड़ा सा छोटा बनाना है तो थोड़ी कम सिलाइयाँ बना लें, थोड़ा बड़ा बनाना है तो और सिलाइयाँ इसमें ऐड कर लें। तो इस तरह से आप इसको ज़रूर ट्राई करें और बहुत ज़्यादा सिंपल है और बहुत ज़्यादा आसान भी है। तो आप फ्रेंड्स इसको ज़रूर ट्राई करें और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इसी इसी के दूसरे पार्ट के साथ। इसकी बाजुएं और इसकी इसकी स्टिचिंग कैसे करनी है वो आपके साथ मैं शेयर करूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगली वीडियो में फिर। Thank you.